नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे आपका तह दिल से स्वागत है और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे नवजात बच्चों की देखभाल मानसून के मौसम में के बारे में पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को लास्ट तक देखें लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दू अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारा यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे तूर तह सब्सक्राइब करें क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसी ही इन्फॉर्मट बच्चों का विशेश रूप से ध्यान रखना परता है मानसून का मौसम ऐसा मौसम होता है जो अपने साथ खुशियों की बौच्छार तो लाता ही है लेकिन इसके साथ ही वो लेकर आता है कई तरह की बीम रियों को भी ऐसे में नवजात शिशू की खास देख़ाल बहुत आवश्यक होती है नवजात शिशू बहुत नाजुक होते हैं और बदलता हुआ मौसम नवजात शिशू की सेहत पर बुरा असर डालता है मानसून भरे मौसम में नवजात बच्चों के लिए कुछ खास देख़ाल की आवश्यकता होती है तो चलिए मानसून के मौसम में न तेहत संबंधी कई बीमारियां पैदा हो जाती है। ऐसे में यदी मौसम मानसुम का हो तो पानी का दूशित होना एक आम बात है। इसलिए पानी को हमेशा उबाल कर छानकर पीना चाहिए या फिर आप फिल्टर के पानी का सेवन कर सकते हो। तीन स्वच्छता और सफाई मानसुम का मौसम उमस भर होता है। इस मौसम में नवजात शिशु को बहुत पसीना आता है ऐसे में फंगस संक्रमंट त्वचा पर चकते या अलजी हो सकती है। इससे बचने के लिए बच्चे को दिन में कम से कम एक बार जरूर नहलाना यदि ऐसा करना संब वर्न हो तो स्पंच से उनका बदन जरूर साफ करें। आप बच्चे को नहलाते समय उसके शरीर में उसकी गर्दन, जननांग और अन्य की जांच अवश्य करें। देखें कि शरीर के किसी प्रकार का कोई संक्रमंट तो नहीं है। चार नवजात के कपड़े। मा, निसून के मौसम के दौरान नवजात बच्चों को हमेशा नर्म, साफ सुखे और सूती कपड़े पहनाने चाहिए। यदि उसके कपड़े किसी कारणवर्ष गीले हो गए हैं तो उनके कपड़े तुरंत ही बदल देने चाहिए और उन्हे हमेशा पूरी बाजू के कपड़े पहनाने चाहिए। पांच खाने में ताजगी। मानसून के मौसम में नवजात की देखभाल में हमेशा बच्चों के खाने में ताजगी का ध्यान रखना चाहिए। इसके साथ ही उनको हमेशा ताजा और साफ खाना खिलाना चाहिए। अन्य ध्यान रखने योग्य बातें, मौसम की पहली बारिश होने पर अपने बच्चों को घर के अंदर ही रखें, क्योंकि बरसात की पहली बारिश अमलिय हो सकती है, जिससे नवजात को त्वचा संबंधी समस्या हो सकती है, नवजात को मुंग में हाथ डालने की आदत हो, इसलिए उनके हाथों को हमेशा साफ रखें और समय समय पर उनके नाखूनों को काटते रहें, इस मौसम के दौरान बच्चे अक्सर बीमार हो जाते हैं, इसलिए अपने नवजात को बाहर तब तक न निकाले जब तक मौसम स्थिर न हो जाएं, अपने चिकितसा से पूछ क अगर दवाओं की एक कित हमेशा अपने पास रखें, जो आपातकाल स्थिती में आपके बच्चों के काम आ सकें, उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी, अगर आपको ये वीडियो अन्फॉर्मटिव लगी हो तो, इस वीडियो को लाइक और अपने जल्द जवाब देंगे, और अगर आप इस चैनल पर नए है या अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंट सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि रोजाना हम आपके लिए ऐसी ही महत्वपून जानकारी वाले वीडियो ले